Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे सिक्स स्टैंडर्ड का science lesson number thirteen sound. Lesson को स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस चैनल पे आपको सिक्स स्टैंडर्ड के Science, हिस्ट्री और सिविक्स के भी Lesson मिलेंगे। तो चलिए Lesson को स्टार्ट करते हैं। Some sounds are depicted in the picture below. Have you heard this sound? Put a tick mark right in the box if you have and cross wrong if you have not. What words are used in your locality to denote these sounds? Write them below the pictures. तो देखिए यहाँ पे आपको कई सारे पिक्चर्स दिख रहे हैं, उसके अलग अलग sound यहाँ पे आपको सुनने मिलेंगे। तो अगर ऐसे sound जो आपने सुने हैं तो वहाँ पे आपको राइट टिक करना है और जो sound आपने नहीं सुने वहाँ पे आपको रॉन्ग टिक करना होगा। What words are use in your locality to denote this sounds. तो जो sound यहाँ पे दिख रहे हैं उसको आपके लोकेलिटी में कौन सा नाम देते हैं ये आपको वहाँ पे लिखना होगा। जैसे कि पिक्चर के नीचे आपको बॉक्स दिया है, वहाँ पे लिखना है। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे कि ये गर्ल है जो गाना गा रही है, या फिर फटाके की आवाज़ है, बर्ड्स की आवाज़ होती है, या फिर जो डॉग होते हैं वो बाग करते हैं। तो ये अलग अलग sound आपको यहाँ पे सुनने मिलेगी। तो अगर आपके लोकेलिटी के हिसाब से वहाँ पे अगर अलग नाम आता है तो वहाँ पे बॉक्स में आपको वहाँ पे लिखना होगा। तो यहाँ पे कई सारे एग्जाम्पल्स दिए आपको sound के। फर्स्ट यहाँ पे दिया है आपको question, which sounds do you hear during the recess in the school. तो देखिए दिन भर में हम कितनी सारी आवाज़ें सुनते हैं, sound सुनते हैं। अगर रिसेस होती है स्कूल की तो आपको कितने सारे sound सुनाई देते हैं, तो कौन से sound है ये आपको क्वेश्चन दिया है यहाँ पे। Second question, when there is a silence in the classroom close your eyes and sit quietly. Which sounds in your surrounding can you hear now. अगर आप क्लासरूम में बैठते हो तो आपको आइज़ क्लोज करनी है और क्वाइटली शांति से बैठना है और फिर आपको आवाज़ सुननी है जो आपकी सराउंडिंग में आपको सुनाई देती है। तो आपको कौन से sound सुनाई देते हैं ये आपको देखना होगा। Prepare a common list of all the sounds and discuss them. तो ऐसे कई सारे साउंड्स होते हैं जो हम लोग हमारे सराउंडिंग में सुनते हैं, तो उनकी आपको एक छोटी सी लिस्ट बनानी होगी, कॉमन लिस्ट बनानी होगी कि कौन से sound आपको सुनाई देते हैं। जैसे कि क्लासरूम में हो या फिर बाहर होते हैं और रिसेस के टाइम में कौन से sound सुनाई देते हैं। तो इस तरीके से आप उसका लिस्ट बना सकते हो, उसको डिस्कस कर सकते हो। You will see that there is a lot of diversity in the innumerable sounds that we hear. तो देखिए इन्यूमरेबल साउंड्स मतलब एक ही तरीके के sound होते हैं क्या? नहीं। डाइवर्सिटी मतलब अलग अलग sound हमें सुनाई देते हैं। Classify the sounds in two ways. तो साउंड्स को हम टू वेज से क्या कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं, कैटेगराइज कर सकते हैं। जैसे कि soft, loud and pleasant, unpleasant, इस तरीके से हम उनको कैटेगराइज कर सकते हैं। Some sounds are loud and heard easily while some others are very soft and cannot be heard unless we listen attentively. तो जैसे कि सारे sound एक जैसे तो नहीं होते हैं, कुछ लाउड होते हैं जो हमें इजीली सुनाई देते हैं, जैसे कि गाड़ी का हॉर्न जो बजता है तो हम लोग इजीली सुन पाते हैं, लेकिन कुछ इतने सॉफ्ट होते हैं कि उनको हमें अटेंटिवली मतलब कॉन्सेंट्रेट करके अच्छे से सुनना होता है।
We like some sounds, on the other hand we get annoyed by some other sounds. तो कुछ sound जो होते हैं सॉफ्ट होते हैं तो हमें सुनना अच्छा लगता है, बट कुछ ऐसे होते हैं कि जिनके कारण हम एनॉय मतलब इरिटेट भी हो सकते हैं, ऐसे भी कुछ sound होते हैं। How are sounds produce? तो ये sound प्रोड्यूस किस तरीके से होते हैं? When a song is being played on a radio or a music system in the house, place your hand on its speaker. What do you feel? तो यहाँ पे छोटी सी एक्टिविटी दी है आपको। अगर आपके घर में रेडियो है या फिर म्यूज़िक सिस्टम है और अगर गाना चलता है तो उस टाइम आपको क्या करना है, जो स्पीकर होता है उसके ऊपर आपको हाथ रखना है। तो what do you feel, आप क्या फील करते हो। उसके बाद क्या करना है, put off the music and what do you feel now. अगर म्यूज़िक आप ऑफ करते हो तो आपको क्या फील होता है। तो देखिए जैसे ही हम स्पीकर के ऊपर हाथ रखते हैं और म्यूज़िक स्टार्ट करते हैं तो हमें वाइब्रेशन फील होते हैं। अगर हम म्यूज़िक को पुट ऑफ करते हैं, ऑफ करते हैं, बंद करते हैं तो उसके बाद हमें ये वाइब्रेशन फील नहीं हो पाते। तो ये एक्टिविटी आप घर पे भी कर सकते हो। सेकंड दिया है take a rubber band and stretch it as shown in the picture, pluck the stretch band. तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से एक बैंड लेना है, यहाँ पे रबर बैंड, उसे हाथ से खींचना है और उसके बाद छोड़ देना है। Apart from the movement of the rubber band what else did you notice. अगर हम इस तरीके से कोई रबर लेते हैं और उसे खींचते हैं और उसके बाद छोड़ते हैं तो क्या होगा, मूवमेंट तो हमें दिखाई देगा कि ये सामने की तरफ जाएगा, लेकिन उसके साथ ही हमें और भी कुछ नोटिस होता है कि उसका आवाज़ भी आपको आएगा। तो ये भी एक्टिविटी आप इजीली घर पे कर सकते हो। थर्ड वन दिया है spread some saw dust और मस्टर्ड सीड्स और sand on the diaphragm of a tabla, knock on the diaphragm lightly with a finger. अगर आपके पास तबला है तो उसके ऊपर आप सॉ डस्ट डाल सकते हो या फिर मस्टर्ड सीड जो होती है उसे डाल सकते हो, या फिर सैंड थोड़ी सी आप वहाँ पे रखिए और उसके बाद जो तबला होता है उसके डायफ्राम के ऊपर आप फिंगर से स्लाइटली क्या करोगे, लाइटली वहाँ पे बजाओगे। What do you see happening so long as the tabla makes a sound? What happens when the sound stops? अगर कंटिन्यूसली आप वहाँ पे तबला बजाते हो तो आपको क्या यहाँ पे फील होगा, क्या दिखाई देगा, ये आपको देखना है। And what happens when the sound stop? अगर sound वहाँ पे स्टॉप हो जाता है तो फिर आपको क्या वहाँ पे दिखाई देता है, ये आपको नोटिस करना है। What do we understand from this observation? और इस ऑब्जर्वेशन से आपको क्या समझ में आता है ये भी आपको नोटिस करना होगा। The object that produce sound, that is the diaphragm of the speaker, the rubber band, the diaphragm of a tabla show a certain movement. तो ये सारे जो एग्जाम्पल्स है उससे हमें यही समझ में आता है कि जब हम लोग sound प्रोड्यूस करते हैं तो वहाँ पे कुछ मूवमेंट्स हमें दिख रहे हैं, जैसे कि रबर बैंड है या फिर तबला है। तो यहाँ पे अगर तबले के ऊपर फिंगर से आप यहाँ पे टिप करते हो या फिर बजाते हो तो वहाँ पे क्या होगा, मूवमेंट हमें दिखाई देगा। जो मस्टर्ड सीड्स है वो भी मूव होते हुए हमें दिखाई देगी उसके ऊपर, अगर सैंड है, मस्टर्ड सीड जो भी है। अगर तबले का जो डायफ्राम है उसका अगर मूवमेंट होता है तो वो मस्टर्ड सीड्स भी वहाँ पे मूव होते हुए हमें दिखाई देगी। That is they have a certain kind of motion. तो इसे हम क्या कह सकते हैं कि उसका थोड़ा सा हमें वहाँ पे मोशन दिखता है। अगर मस्टर्ड सीड्स आपने वहाँ पे डाले हैं और उसके बाद डायफ्राम को, तबला को अगर आप बजाते हो तो वहाँ पे क्या होगा, जो मस्टर्ड सीड्स है उसका मोशन आपको दिखाई देगा। They oscillate rapidly, in other words they vibrate. और एक वर्ड्स में हम अदर वर्ड्स में कह सकते हैं कि वो क्या हो रहे हैं, वाइब्रेट हो रहे हैं। यहाँ पे यूज your brain power में आपको दिया है, When a metal dish falls on the floor, it makes a loud noise. What do we do to stop the noise? What is the effect of that action? तो देखिए, ये तो हर घर में हम देख सकते हैं कि जैसी कोई मेटल की डिश होती है, अगर फ्लोर के ऊपर गिर जाती है तो हमें कंटिन्यूसली वहाँ पे एक अलग तरीके का नॉइज़ सुनाई देता है। अगर उस नॉइज़ को हमें स्टॉप करना है तो हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो डिश जो वहाँ पे गिरी है अगर वो गोल गोल घूम रही है तो उसे सबसे पहले हमें स्टॉप करना होगा। And what is the effect of that action, अगर हम लोग उस प्लेट को पकड़ लेते हैं तो क्या होगा, फिर जो sound है, जो नॉइज़ है वो भी वहाँ पे बंद हो जाएगा। The vibration of an object is necessary for the production of sound. अगर sound प्रोड्यूस होना चाहिए तो वहाँ पे उस ऑब्जेक्ट का वाइब्रेट होना भी ज़रूरी होता है। जैसे कि कई सारे जो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं वहाँ पे इजीली आपको समझ में आ जाएगा कि वाइब्रेशन अगर होंगे तो तभी तो प्रोडक्शन ऑफ sound, तो sound प्रोड्यूस हो पाएगा। As long as the object vibrate the sound is heard. जब तक ये ऑब्जेक्ट वाइब्रेट होते हैं तब तक ही हमें sound सुनाई देगा। जब ये जो ऑब्जेक्ट होते हैं वाइब्रेट होना बंद हो जाएंगे तो sound प्रोड्यूस नहीं हो पाएगा। When the vibration stops the sound also stops. जैसे कि हमने पहले बोला, the object due to which sound is produce is called the source of that sound. जिस ऑब्जेक्ट के कारण sound प्रोड्यूस होता है उस ऑब्जेक्ट को हम बोल सकते हैं सोर्स ऑफ that sound. जैसे कि तबला है, सितार होता है, गिटार होता है, ये जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है इन्हें वाइब्रेट करते हैं हम लोग, उसके बाद sound प्रोड्यूस होता है। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट है उनको हम क्या कह सकते हैं, सोर्स ऑफ that sound. तो उस sound को जो ऑब्जेक्ट प्रोड्यूस करता है उसे ही हम सोर्स कहते हैं, source of that sound. The sound of a sitar, a bell, water that drops from a tap, a saucer that breaks on falling down. What is it that vibrates when these sounds are produced? तो ये आप इजीली क्या कर सकते हो, यहाँ पे सोच सकते हो। Then do you know में आपको दिया है acoustics. The science of sound resonance including the production, propagation and effects of sound is called acoustic. तो एकॉस्टिक में सब चीज़ें आ जाएंगी यहाँ पे कि रेजोनेंस क्या है, इंक्लूडिंग the production, sound का प्रोडक्शन किस तरीके से होता है, प्रोपेगेशन, इफेक्ट्स ऑफ sound, ये सारी चीज़ें आती है, तो इसे ही एकॉस्टिक कहा जाता है। The intensity of sound is measure in a unit called decibel, जिसे हम डी बी भी लिखते हैं। डी जो स्मॉल आएगा और बी यहाँ पे कैपिटल आएगा। तो sound की इंटेंसिटी मेजर करने के लिए यूनिट आता है डेसिबल, ये आपको अच्छे से याद रखना होगा।
The vibration of the vocal cords in our larynx और वॉइस बॉक्स also produces sound. तो देखिए जो हमारे गले में लैरिनेक्स होते हैं, यहाँ पे आपको पिक्चर दिया है, तो यहाँ पे है वॉइस बॉक्स बोलते हैं या फिर उसे लैरिनेक्स भी कहते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हमारा sound प्रोड्यूस होता है। The voice box is located in our throat, और ये कहाँ पे होता है? हमारे थ्रोट में, हमारे गले में। The quality of the sound produce in the larynx depend upon the tautness of the vocal cords. तो जो हमारे sound की क्वालिटी होती है प्रोड्यूस करने की, या फिर जो sound प्रोड्यूस होता है उसकी जो क्वालिटी होती है, ये लैरिनेक्स के ऊपर डिपेंड होता है। यहाँ पे जो हमारे वोकल कॉर्ड्स, तो यहाँ पे आपको पिक्चर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आ गया हमारे वोकल कॉर्ड्स और ये है हमारा वॉइस बॉक्स जिसे हम यहाँ पे लैरिनेक्स भी कहते हैं। तो यहाँ पे जो वोकल कॉर्ड्स है इसके ऊपर हमारे sound की क्वालिटी डिपेंड होती है। इसीलिए देखिए सबके sound एक ऐसे होते हैं क्या? नहीं। कई जो सिंगर होते हैं उनकी आवाज़ कितनी अच्छी होती है, हर एक की आवाज़ सिंगर की जैसी होती है क्या? नहीं, क्योंकि हर किसी के जो sound होता है उसकी क्वालिटी डिपेंड करती है हमारे वोकल कॉर्ड्स के ऊपर, इसीलिए हर एक की sound अलग होती है। Then next यहाँ पे देखेंगे let's try this. तो यहाँ पे कुछ एक्टिविटी अगेन आपको दी है। Take a pot fill with water, strike it lightly on its rim. What do you see? Why are waves form on the water in the pot? तो ये छोटा सा यहाँ पे एक्टिविटी है, आपको घर पे भी कर सकते हो। इस तरीके से आपको एक पॉट लेना है, उसके बाद आप क्या करोगे, फिल करोगे इसे वाटर से। उसके बाद एक स्पून लेकर आप उसके रिम पर, मतलब यहाँ पे आप क्या करोगे, स्पून है तो उसे आप स्लाइटली स्ट्राइक करोगे उसके ऊपर, तो आपको क्या दिखेगा, यहाँ पे वेव्स बनते हुए दिखेगी पानी के अंदर। इस तरीके से आपको दिख रहा है, तो ये वेव्स बन रही है। तो ये वेव्स क्यों फॉर्म होती है पॉट के अंदर? Vibration in the water and production of sound. तो जब हम लोग स्पून से स्ट्राइक करते हैं यहाँ पे उस पॉट के ऊपर, तो क्या होगा, वो पॉट वाइब्रेट होता है और ये जो वाइब्रेशन होते हैं हर साइड में होते हैं। तो अगर अंदर पानी रखा हुआ है पॉट के अंदर तो पानी में भी वाइब्रेशन फील होगा और इसी कारण हमें वहाँ पे वेव्स दिखाई देते हैं। How sound is heard, हमें sound जो होता है किस तरीके से सुनाई देता है। There is air around a source of sound. As the source of sound begins to vibrate, the layer of air nearest to the source also vibrates. अगर जो सोर्स ऑफ sound, जैसे कि हमने कहा जो वाइब्रेशन जिस ऑब्जेक्ट से वाइब्रेशन होते हैं उसे हम सोर्स ऑफ sound कहते हैं, तो उसके अराउंड हर जगह पे एयर प्रेजेंट होती है, ये तो हमें पता है। तो जब ये सोर्स ऑफ sound जो भी ऑब्जेक्ट है ये अगर वाइब्रेट होता है तो कुछ लेयर फॉर्म होते हैं एयर में, एयर के नियरेस्ट जहाँ पे भी जो ऑब्जेक्ट रखा है उसके आजू बाजू में ये वाइब्रेशंस फैलते हैं। The source also vibrates, तो ये जो साइड में एयर है ये भी वाइब्रेट होने लगती है। A wave of vibration of that sound spreads in all the direction from the source of sound. तो ये जो वाइब्रेशंस होते हैं, वेव्स जो क्रिएट होते हैं ये हर जगह पे, मतलब जहाँ पे ऑब्जेक्ट है उसके आजू बाजू में ये जो वाइब्रेशंस है ये स्प्रेड होने लगते हैं ऑल the directions में।
Such a waves is called a sound wave. और उसी वेव्स को हम लोग क्या कहते हैं, sound wave. The sound waves reach our ears. और जब ये sound वेव्स हमारे कानों तक पहुंचते हैं उसके बाद हमें वो sound सुनाई देता है। There is a delicate diaphragm और ear drum in the cavity of our ears. तो यहाँ पे हमारे कानों के अंदर डायफ्राम, डेलिकेट डायफ्राम होते हैं या फिर ईयर ड्रम होते हैं जिनके कारण हमें आवाज़ सुनाई देते हैं। It start vibrating to, तो ये भी क्या होते हैं, वाइब्रेट होते हैं जिनके कारण हमें आवाज़ सुनाई देती है। The sensation produced by these vibration are pass on to the brain through the nerves in the ears and we hear the sound. तो ये पूरा यहाँ पे आपको समझाया है कि किस तरीके से sound हम लोग सुनते हैं, कि जैसे कि ऑब्जेक्ट के थ्रू जो वाइब्रेशन निकलते हैं ईयर में क्रिएट होते हैं और ईयर से फिर हमारे कानों तक ये वेव्स आते हैं। कानों के अंदर जो डायफ्राम है या फिर ईयर ड्रम है ये भी वाइब्रेट होते हैं और यही सेंसेशन सेंसेशन है या फिर जो भी मैसेज होता है ये जाता है सीधा हमारे ब्रेन के यहाँ पे नर्व्स के थ्रू और फिर हमें ये मैसेज ईयर तक पहुँचता है और हमें फिर आवाज़ सुनाई देती है। तो ये अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। उसके बाद दिया है प्रोपेगेशन ऑफ sound. तो ये प्रोपेगेशन ऑफ sound होता क्या है, इसमें फिर से आगे एक एक्टिविटी दी गई है। टेक टू बलून्स, तो आपको दो बलून्स लेने हैं। Fill air in one and water in the other. एक में आपको एयर से फिल करना है और दूसरा पानी से। Press the balloon fill with air against your ear as shown in the picture. जो uh, आप दो बलून लिया है तो उसमें से एक बलून आपको लेना है जिसमें एयर है, वो आपके कान के पास पकड़ के उसे रब करना है और उसे जो आवाज़ आ रही है उसको सुनना है। Repeat the same activity with the balloon fill with water. और यही एक्टिविटी आपको जो वाटर से भरा हुआ बलून है उसके साथ भी करनी है। Through which balloon do we hear a clear sound. तो क्लियर sound कौन से बलून से आपको आएगा, जिसमें एयर है या फिर जिसमें वाटर है। सेकेंड दिया है आपको stand at the end of a big table and make a friend stand at the other end. Ask the friend to knock lightly on the table, you will hear a faint sound. तो यहाँ पे सेकेंड एक्टिविटी जो दी है इससे आपको क्या करना है, टेबल के एक एंड में आप खड़े रहोगे और दूसरे एंड में आपको फ्रेंड को खड़ा करना है और उसे कहना है आपको टेबल के ऊपर नॉक करने के लिए लाइटली। तो आपको जो sound आएगा वो भी फेंट मतलब थोड़ा सा कम आएगा। Now you press your ear to the table and ask the friend to repeat the knock. What difference do you notice. फिर से आपको क्या करना है, फ्रेंड को आवाज़ करने के लिए बोलना है, लेकिन आपका जो कान होगा ये टेबल की यहाँ पे आपको लगाना है और फिर उस आवाज़ को आपको नोटिस करना है कि आपको क्या डिफरेंस यहाँ पे समझ में आता है। Sound travels in the form of waves through air, water और through a solid and reaches our ears. तो जो sound होता है ये sound के जो वेव्स होते हैं ये सिर्फ एयर में ही नहीं वाटर और सॉलिड में भी क्या करते हैं, पास होते हैं और हमारे कानों तक पहुंचते हैं। Sound is propagated more clearly through a liquid than through air. तो देखिए यहाँ पे sound जो प्रोपेगेट होता है एयर से ज़्यादा कहाँ पे होता है, लिक्विड में।
It is heard most clearly through a solid, लेकिन सॉलिड में ये काफ़ी क्लियरली हमें सुनाई देता है। Why is this so? तो यो ये क्यों होता है? तो सबसे पहले हमें न्यू वर्ड्स जो दिए हैं यहाँ पे प्रोपेगेशन ऑफ sound. तो प्रोपेगेशन ऑफ sound क्या होता है ये पहले समझेंगे। Sound is said to be propagated when sound wave spread in all direction from a source of sound. तो प्रोपेगेशन का मीनिंग यहाँ पे इन शॉर्ट स्प्रेड, जो sound के वेव्स होते हैं ये स्प्रेड होते हैं ऑल डायरेक्शन में, तो उसे हम प्रोपेगेशन कह सकते हैं। sound जहाँ पे स्प्रेड होता है तो उसे प्रोपेगेशन ऑफ sound कहा जाता है। The medium of propagation of sound. The substance around a source of sound through which sound wave spread is called the medium of propagation of sound. तो जो सब्सटेंस जिस जिनके थ्रू sound जो है यहाँ पे पास हो रहा है या फिर स्प्रेड हो रहा है उसे हम कहते हैं medium of propagation of sound, जो कि लिक्विड हो सकता है, एयर हो सकता है या फिर सॉलिड भी हो सकता है। Transmission of sound occurs at a different speed through different mediums. अगर मीडियम डिफरेंट है तो जो sound यहाँ पे स्प्रेड होगा उसका स्पीड भी डिफरेंट होता है। Transmission of sound is faster through a liquid than through a gas. तो गैस से ज़्यादा फास्ट sound ट्रांसमिट कहाँ पे होता है? लिक्विड में। And faster through a solid than through a liquid. और लिक्विड से भी ज़्यादा पास किस में होता है? यहाँ पे सॉलिड में। तो ये आपको चीज़ें याद रखनी है कि एयर में जो sound पास होता है ये थोड़ा सा कम होता है, उससे ज़्यादा पास होता है लिक्विड में, और उससे ज़्यादा फास्टर जो स्पीड होता है यहाँ पे इसका sound का वो होता है सॉलिड में। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है। नेक्स्ट दिया है आपको यहाँ पे न्यू वर्ड है vacuum means an empty space from where air is partially remove. तो वैक्यूम का मीनिंग क्या है? जहाँ से ऐसा स्पेस जो एम्प्टी स्पेस होता है जहाँ से एयर पूरी तरीके से निकाल दी है उसे हम वैक्यूम कहते हैं। Observe and discuss. तो यहाँ पे कुछ आपको पिक्चर्स दिख रहे हैं जो कि sound प्रोड्यूस करने वाले हैं। और यहाँ पे फर्स्ट आपको पूछा गया है question which of the sound is pleasant. तो इस इनमें से जो पिक्चर आपको दिख रहा है यहाँ पे sound कौन सा प्लीजेंट होगा। और सेकंड दिया है which sounds are a nuisance to people. तो कौन सा sound है जो लोगों को यहाँ पे न्यूजेंस लग सकता है? तो देखिए यहाँ पे एक जो लड़की है गाना गा रही है, दूसरा बच्चा है जो शाउटिंग कर रहा है, और एक थर्ड जो है कुछ खींच के ले के जा रहा है जैसे डब्बे के जैसे दिख रहा है। अगर ये खींचेगा तो उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा होगी। तो ये क्वेश्चन के आंसर आप भी ऑब्जर्व करके डिस्कस कर सकते हो। नॉइज़ पोल्यूशन। तो नॉइज़ पोल्यूशन क्या होता है? A loud sound is harsh to the ear, such sounds produce noise. तो जो हार्श जो sound होते हैं, लाउड sound होते हैं, जिनके कारण हमारे कानों को तकलीफ होती है, सच sound प्रोड्यूस नॉइज़, ऐसे sound को हम कहते हैं कि वो नॉइज़ क्रिएट करते हैं। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट आपको पिक्चर दिख रहा है, ऐसे सारे फैमिली मेम्बर्स बैठे हुए हैं, हर एक अपने काम में लगे हुए हैं और कुछ ना कुछ sound प्रोड्यूस हो रहा है। जैसे कि एक छोटी बच्ची है यहाँ पे जो ड्रम बजा रही है, डॉग जो है बार्किंग कर रहा है यहाँ पे, और हर एक कोई ना कोई यहाँ पे आवाज़ करते हुए हमें दिख रहा है। जैसे कि टीवी ऑन है तो उसका भी आवाज़ आएगा।
तो इसे आ, नाम दिया गया है नॉइजी सीन, कि यहाँ पे कई सारे आपको sound दिख रहे हैं या फिर नॉइज़ सुनने को मिल सकते हैं। तो इस यहाँ पे फर्स्ट आपको दिया है make a list of all the sounds implied in the picture. तो इस पिक्चर में कौन से कौन से sound आपको आ, समझ में आ रहे हैं। देखिए जैसे कि टीवी चालू है, टीवी का आवाज़ आएगा। यहाँ पे एक बच्चा है जो क्राई रो रहा है तो उसका आवाज़ आएगा। सेकेंड है how would this atmosphere affect a person who is not feeling well. अगर किसी इंसान की तबीयत ठीक नहीं है तो उसके ऊपर इन सारे आवाज़ों का sound का इफेक्ट ज़रूर होगा। तो कैसे होगा ये आपको सोचना है। थर्ड वन दिया है would you be able to study in this condition. अगर ऐसी कंडीशन है कि सारे लोग यहाँ पे आवाज़ कर रहे हैं, गाड़ी की आवाज़ आ रही है, टीवी की आवाज़ आ रही है, तो आप लोग स्टडी कर सकते हो क्या, ये क्वेश्चन आपको दिया है। Then next page, the situation shown in the two pictures on page ninety-four are often seen around us. तो ऐसे पिक्चर्स जो है यहाँ पे दिए हुए, ऐसे सिचुएशन हमें हमेशा दिखाई देते हैं हमारे आजू बाजू में। Some of the sounds they depict are pleasant while others are harsh. तो हर एक sound एक तरीके का नहीं होता है, कुछ जो sound होते हैं प्लीजेंट होते हैं लेकिन कुछ हार्श होते हैं जो हमारे कानों के लिए तकलीफ देते हैं। Very loud और continuous noise has adverse effect on the people of that locality. तो देखिए यहाँ पे कंटिन्यूस अगर नॉइस होता है, लाउड चलता है, तो ये अफेक्ट करता है वहाँ के लोकेलिटी के लोगों के कानों के ऊपर, उनकी हेल्थ के ऊपर। Their hearing may get impaired which can even lead to deafness. ऐसे अगर लाउड आवाज़ हमेशा आ रही है तो लोगों में डीफनेस भी हो सकती है, मतलब उनके कान खराब हो सकते हैं, लोग बहरे भी हो सकते हैं। It can also cause restlessness, irritability and mental exhaustion. तो देखिए अगर कोई आ, किसी की तबीयत ख़राब है, वो आराम करना चाहता है और कंटिन्यूसली अगर आवाज़ आ रही है तो आप वहाँ पे बिल्कुल भी नहीं सो पाओगे और रेस्ट नहीं फील करोगे। इरिटेबिलिटी मतलब क्या, आप इरिटेट हो जाओगे। अगर कंटिन्यूसली कोई आवाज़ आ रही है तो हम लोग इरिटेट हो जाते हैं। और मेंटल एग्जॉशन, तो देखिए इस तरीके की अगर कंटिन्यूसली आवाज़ आते हैं तो हम हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। One can not work with concentration. अगर आप स्टडी कर रहे हो और बाहर कंटिन्यूसली हॉर्न की आवाज़ आ रही है या फिर टीवी की आवाज़ आ रही है तो हम लोग कॉन्सेंट्रेटली स्टडी नहीं कर पाएंगे। This kind of continuous noise which may have ill effect is called noise pollution. तो नॉइज़ पोल्यूशन क्या होता है, कंटिन्यूसली किसी आवाज़ के कारण, लाउड जो नॉइज़ होते हैं उनके कारण अगर हमें इल इफेक्ट हो सकते हैं, हमारे कानों को तकलीफ हो सकती है, तो इसे हम नॉइज़ पोल्यूशन कहते हैं। Noise pollution occurs when we hear one or many sounds harmful to the ear. तो नॉइज़ पोल्यूशन कब होता है, इस तरीके के एक से ज़्यादा जो sound होते हैं या फिर हार्मफुल होते हैं हमारे कानों के लिए, तो उसे हम नॉइज़ पोल्यूशन कह सकते हैं।
Measures for preventing noise pollution. अगर नॉइज़ पोल्यूशन को हमें प्रिवेंट करना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं? तो यहाँ पे फर्स्ट दिया है as far as possible we should avoid blowing the horn. अगर आप व्हीकल चलाते हो तो ये आपको देखना है कि जहाँ पे ज़रूरत नहीं है वहाँ पे हॉर्न बिल्कुल भी नहीं बजाना है, अवॉइड करना है। Second, the volume of the T V और radio in the house should be restricted to those watching the programs. T V या फिर रेडियो का जो आवाज़ होता है ये हमें कम से कम रखना है, इतना ज़्यादा नहीं रखना है कि लोगों को उससे तकलीफ होगी। थर्ड वन दिया है vehicles should be maintain properly to reduce the unnecessary sounds they produce. Vehicles अगर हम लोग मेंटेन नहीं करके रखते तो उनके कुछ पार्ट्स होते हैं जिनके कारण अननेसेसरी साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं, तो इसीलिए हमें व्हीकल्स को अच्छे से मेंटेन करना ज़रूरी होता है। फोर्थ वन दिया है factories, airports, railway station and bus stand should be located at the proper distance away from residential areas. जिसके कारण यहाँ पे देखिए एयरपोर्ट्स, फैक्ट्रीज, रेलवे स्टेशन जो होते हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ होती है, तो इसीलिए ये रेसिडेंशियल एरिया जहाँ पे लोग ज़्यादा होते हैं वहाँ से ये सब चीज़ें दूर होनी चाहिए ताकि लोगों को तकलीफ ना हो। Then next दिया है believe it or not, birds like the robin and the wood woodcock can recognize the sound of an earthworm in the soil and find their prey. तो जो बर्ड्स होते हैं, कुछ कुछ टाइप के जो बर्ड्स होते हैं ये अपना जो प्रे होता है जैसे कि अर्थवॉर्म है या फिर छोटे कीड़े होते हैं जो सॉइल में होते हैं उनकी sound को भी सुन लेते हैं, रिकॉग्नाइज कर लेते हैं। This is because their hearing organs are very sensitive. और ये क्यों होता है? क्योंकि उनके हियरिंग ऑर्गन्स जो होते हैं काफ़ी सेंसिटिव होते हैं। Some species of grasshopper produce a sound by rubbing their legs together while flying in the air. तो कुछ ग्रासहॉपर जो होते हैं ये क्या करते हैं, अपने लेग्स को रब करते हैं एक दूसरे के ऊपर और उनसे sound प्रोड्यूस करते हैं। The flapping of the wings of the bee और the mosquito produce a humming sound. Have you heard such sound? तो ये सब लोगों ने सुना होगा, जो मॉस्किटो होते हैं ये काफ़ी आवाज़ करते हैं जब हमारे कानों के पास होते हैं, तो ये sound तो सबने सुना होगा। Some of the sound, always remember, some of the sounds that we enjoy can be a nuisance for others. तो जो sound हम लोग हमारे एंजॉय के लिए सुनते हैं वो दूसरों के लिए तकलीफ हो सकती है। जैसे कि कुछ लोग जो गाने बजाते हैं स्पीकर उस काफ़ी लाउड sound करते हैं और उसके बाद सुनते हैं, ये उनके लिए एंजॉय होता है लेकिन बाकी लोगों के लिए तकलीफ हो सकती है। What we have learn, तो इस Lesson से हमने क्या सीखा? Vibration are required for the production of sound. Sound produce करने के लिए वाइब्रेशन काफ़ी ज़रूरी होते हैं। A medium is required for the propagation of sound. Sound को स्प्रेड करने के लिए, प्रोपेगेशन होने के लिए मीडियम की ज़रूरी होती है। Sound is propagated through gaseous, liquid and solid mediums. Noise is disagreeable, irregular and loud. Noise pollution occurs due to continuous noise. Noise pollution has adverse effect on our health. जैसे हमने Lesson में डिस्कस किया कि इसके काफ़ी सारे अफेक्ट हो सकते हैं लोगों के ऊपर, उनकी हेल्थ के ऊपर।
Heavy traffic and industrial areas cause the maximum noise pollution. देखिए इंडस्ट्रियल एरिया जो फैक्ट्रीज वगैरह होती है उनके कारण ज़्यादा नॉइज़ पोल्यूशन होता है। Noise pollution is a social problem. It is necessary that everybody takes measure to prevent noise pollution. तो हर किसी की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हमें नॉइज़ पोल्यूशन को प्रिवेंट करना है, कम से कम करना है। Blowing the blowing the horns of vehicles is prohibited near places like schools and hospital. तो देखिए स्कूल जहाँ पे होते हैं, हॉस्पिटल्स होते हैं, वहाँ पे बोर्ड भी लगाए जाते हैं कि नो हॉर्न प्लीज़, तो वहाँ पे हमें हॉर्न बिल्कुल भी नहीं बजाने चाहिए। These rule should always be follow. ऐसे रूल जो होते हैं उनको फॉलो करना ही चाहिए। तो देखिए स्टूडेंट, अगर आपको ये Lesson अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।